लाश्ट हम जान सकता है क्या हैं को सकता है कि या चांश कितना चांश किसक्ट एश किख्वी स्टुडेंट अभी तक इस इस आदु हम इसे बिधा स्ट किख फॉर्ट और की एलेवन ऑराउंड के अंदर भी एक सो कर रही है आप ओकर सो से कम अगर रेंक शो कर रही है देन यूव दे गुड चांस तो अलोटे सीट इन आयस्ती अलाकि जो बचे ऐसे हैं जिनकी केटेगरी से जो भी लोग करते हैं ठीक है अगर आप ऐसी केटेगरी से हैं 20 आपका शो कर रहा है आपकी टोटल सीटे चार बची हुई है तेन उस क कि पचास वेटिंग चल रही हूँ और आपकी जो केटेगरी उसमें एक ही सीट वेकेंट है तो आपको सीट कैसे मिल सकता है ठीक है इस्यार डिपेंड ओन दसीट लेकिन इस्यू क्या है कि जो भी बच्चे हैं जिनकी रेंग अपरोक्स दस है 15 है 11 है एक से लेके 20 पीस तक ह है उनको ऑल्रेडी जोसा के अंदर सीटे लोट हो रही है ठीक है उनको सीटे में ओल्रडी मिल रहा है यह लोट जो बच्छे ऐसे हैं जिनकी वेक्टिंग अपरोक्स पचास तक है उनको जोसा में कुछ ना कुछ ओल्रेडी मिला हुआ है तो जो इस पढ़ने वाले बच्च क्या कर रहा है क्योंकि उन्होंने जोसा में सीट पे कर रखिए ठीक है अब वह क्या करते हैं कि यार जो सा वाली जो फीस है वह वापिस जन्नावरी में वापिस आती है और इदर जो केटेगरी हैं वह अगर आपकी वाले बच्चे वह अशी जार रुपर मांग रहे हैं आये यह गर वालों को प्रेशर है और यह जो बच्चे यह ओलरी 99% केसे के अंदर पढ़ के आएं बहार से अच्छी इस्टिटूट से लाकों रुपे लगा रहे हैं अब फिर से एदर रसी दयार कोन देगा इसलिए सारे के सारे कट ले रहे हैं अच्छा सीट अलोट हुई यह लोग सिटे तो केंसल करेंगे ठीक है लेकिन जो अगर आपकी वेटिंग चल रहे हैं तुम लोग टेंशन मत दो यू कन पर प्रपेर यूर डोकुमेंट्स और और फिस इन यूर बेंक अन नेट बेंकिंग प्रोसेस यह पर आपका डिबिट कार्ट की लिमिट ठीक होनी चीए और डारिकली आप जो है उस टाइम पर चलूर से अप्लाई करिएगा कुछ बच्चे ऐसे हैं अगर कोई है जैसे आप अप्लाई नहीं कर पाए थे आपका डॉक्टर इश्यू लाइक डैट कुछ भी एक्सेप्सिनल रिजन था जिसके कारण आपको अदोर्टमेंट नहीं हो रहा आपने नहीं किया आपके मांक्स अच्छे हैं आप पड़ा ही करते थे लेकिन अगर जैनुवन एक्सेप्सिनल रिजन आगर आपका पेमेंट रिजन है आगर आपके पास पीस नहीं जुटा पाएं आप ऐसे बहुत सारे कैसे होते हैं आपका हाथ पे तूट था पढ़ नहीं पाए थे उस ताइम पे लेकिन आपका पहला का इस्ट्री बहुत इस्ट्रोंग है देन एज पर दर सुप्रीम कोर्ट केस इन 2019 के जज्जमेंट के साफ से यू के अप्रोच तो टीम ऑफ दे हाइर अप्टोरिटीज लाइक डारेक्टर वाइस चांसलर जिसके बारे हमने आपको पहले भी बता हैं क्या बहुत चारे बच्चों की क्वारी जाती वह ने फो में नहीं किया है हमारे मार्स बहुत अच्छे हैं जैए एडवांस में हमार अच्छे है फिटल में थे घर में कुछ हो गया था ट्रेजडी हो गी थी भूक कम आ गया था मारे इंटरनेट नहीं था बेंक का सरवर नहीं चल रहा था पेमेंट कर दिया था हमने एकजार काट दिया उसके बाद में मारा जो है ट्रांजेक्शन केंसल कर दिया फों को गैं किसे कोन साइश्ट्यूट मिलेगा और नौ वरी वी केंट हेल्प यू आँ टूडे है इंडिया की सबसे अच्छी कांसलिंग पर वाइड करने अंग कोशिज करते हैं व्यार्टर वाकिंग इंडेस्टी फॉम्डे लास्ट फाइफ यह एड हमें सब पता कि बच्चों की से इस्टिटूट में अच्छा है पांच साल बाद आपको जोब चाहिए दिन आपको एडमिशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा पर डे हमारे पास सोच से ज्यादा कोल आते हैं जिसके अंदर बच्चे बोलते हैं मेकनिकल मिल रहा है सिविल मिल रहा है लू की नहीं लू भाई मेकन आपके पढ़ने के लिए उसके बाद आपकी घर वाली शादी कर देंगे आप सेटल हो जाओगे दस साल बाद अगर नोकरी चलेगी आपकी फिल्ड गतम हो गई तिन आप कहां स्विच करोगे आपके बीवी बच्चे होंगे आपको पेसे कमाने हैं कैसे शिफ्ट करोगे आ अब आपको ब्रांच ऐसा चूज करना है जो आपको फ्यूचरिस्टिक हो जोबसों फ्यूचर के अंदर वह कैसे करोगे उसके लिए नोलेज नोलेज किसके पास है खाँ खाँ इसलिए नमबर दिया है हमारे वोट्चब नमबर दिया है आपके कोई भी क्वारी है आपके अब कर सकते हैं और अपने घर वालों का बोज आप बिल्कुल भी कम कर सकते हैं